Hi everyone, hope you doing well. कुछ टाइम पहले हमने चैनल पे international YouTuber free strategy series launch किया था, जो आप लोगों ने अपना बहुत सारा प्यार दिया है। और हमारा सबसे पहला वीडियो इस सीरीज़ पे rayner teo की तरफ से था, जिसको देख के आप में से बहुत लोगों ने बोला कि इसे स्टॉक्स में भी टेस्ट करो। सो इसलिए हम ये वाला वीडियो बना रहे हैं। So today's video is part of our international YouTuber free strategy series, where we test strategies provided by your favourite international YouTubers and backtest those strategies and calculate the real win rate. So in this video we will see the strategy, and the credit for the strategy goes to Rayner Teo, who has a YouTube channel with over 1.7 million subscribers. आप उनका चैनल देख सकते हो स्क्रीन पे। By the time of recording हमारे भी चैनल पे बहुत जल्दी 17.5K होने वाले हैं। सो अगर आप में से कोई है जिसने अब तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारा कंटेंट भी अच्छा लग रहा है, तो भाई कर दो सब्सक्राइब यार, किसका वेट कर रहे हो। और अगर 17.5K हो गया है तो भी कर दो यार, ऐसा क्या कर रहे हो। So today's video is an update video of our famous RSI plus 200 moving average strategy. Screen पे आपको उनका वीडियो और हमारा वीडियो भी दिख रहा होगा। उन्होंने ये स्ट्रैटेजी को S&P 500 में टेस्ट किया था और उनके हिसाब से इसका विन रेट 88.89% था इन S&P 500। इस स्ट्रैटेजी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम था इसका फ्रीक्वेंसी, क्योंकि उनको उनके टेस्ट में स्टार्ट से लेके अभी तक सिर्फ 35 ट्रेड्स ही मिले थे। हमने भी इसे banknifty और निफ्टी में टेस्ट किया था और ये प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया था। अब इस स्ट्रैटेजी को स्टॉक्स में टेस्ट करना थोड़ा ट्रिकी है, क्योंकि इसमें एज if कोई डायरेक्ट स्टॉप लॉस नहीं है। निफ्टी और banknifty ऐसा एग्जाम्पल है जहाँ पर आप एक सिंगल लॉट ले सकते हो, but in case of stocks आपको डिसाइड करना पड़ता है कि आपको कितना क्वांटिटी से ट्रेड करना है, कितने क्वांटिटी को बाय करना है, and that is completely based on stop loss. आप रैंडमली रिलायंस का 10 स्टॉक लिया, टाटा स्टील का 20 लिया, IOC का 5 शेयर लिया, ऐसे नहीं खरीद सकते हो। इसका एक फिक्स्ड प्रोसेस होता है। अगर आपको नहीं पता मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ तो I card पे आपको एक वीडियो सजेस्ट हो रहा रहेगा या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। ये वीडियो में हमने रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बात किया था, आपको वो ज़रूर देखना चाहिए। सो ये वीडियो का तो ज़रूर चेकआउट करना। rayner teo ने एक अपडेट वीडियो भी बनाया था जहाँ पर उन्होंने बहुत सारे लोगों के डाउट क्लियर किए थे और ये भी बोला था कि इसकी जो फ्रीक्वेंसी वाली प्रॉब्लम है that is common और ये इम्प्रूव हो सकती है अगर आप इसको स्टॉक्स में भी ट्रेड करो तो। बट स्टॉक्स के केस में क्या स्टॉप लॉस रखना है उन्होंने वो वीडियो में भी नहीं बताया, तो इसलिए क्वांटिटी अभी भी अनक्लियर ही है। सो हमें ही कुछ कंसिडर करना पड़ेगा। यूजुअली बहुत मेथड है स्टॉप लॉस के लिए। कोई कोई प्रीवियस स्विंग लो रखता है, कोई कोई परसेंटेज के हिसाब से भी रखता है स्टॉप लॉस। और वन मोर मेथड है जो बहुत यूजुअल है और एक्चुअली सेफेस्ट मेथड बोला जाता है कभी कभी, और बहुत लोगों ने ये भी बोला था कि आप वही मेथड यूज़ करो, that is using an ATR indicator। जिसको नहीं पता ATR क्या होता है, ATR stands for average true range। ये एक टेक्निकल इंडिकेटर है जो वॉलेटिलिटी मेजर करता है कोई भी इंस्ट्रूमेंट एसेट का for a given period of time। इससे आपको प्राइस का एक एवरेज रेंज मिलता है कि प्राइस मैक्सिमम कितना तक जा सकता है, and this is completely based on its volatility। और जो भी वैल्यू आता है उसको एक फैक्टर से मल्टीप्लाई करके जो भी वैल्यू रहेगा ना उसको as a stop loss consider करते लोग। सो आज हम यही मेथड यूज़ करेंगे और इस स्ट्रेटजी को टेस्ट करेंगे। शायद मैं एक और वीडियो बनाऊँ, अपडेट वीडियो, जहाँ पर मैं प्रीवियस स्विंग लो वाला मेथड भी टेस्ट करूँ और आपको उसका भी रिजल्ट बताऊँगा। ये स्ट्रैटेजी सिर्फ बाई का स्ट्रैटेजी है, सो हम भी इसे सिर्फ बाई के लिए ही टेस्ट करेंगे। तो इंट्रो के बाद हम स्ट्रैटेजी पे चलते हैं, जहाँ हम RSI plus 200 moving average provided by Rayner Teo को टोटल 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे इन फॉलोइंग स्टॉक्स और चेक करेंगे कि कैसे काम करता है। So hi everyone, this is Praneet from Trader Insight. Let's start the video. सबसे पहले हम ट्रेडिंग व्यू ओपन करेंगे। अब एक नॉर्मल स्टॉक्स कोई भी ऐड कर देंगे। इसके बाद ऊपर टाइम फ्रेम पे जाएंगे और टाइम फ्रेम को डेली कर देंगे। अब ऊपर वापस इंडिकेटर में क्लिक करेंगे और RSI search कर देंगे और इसे ऐड कर देंगे। ये एक बिल्ट इन इंडिकेटर था। अब RSI के सेटिंग्स में जाएंगे और लेंथ को 10 कर देंगे। अब फिर स्टाइल में जाके RSI, RSI upper band, RSI lower band को अनटिक कर देंगे। अब यहाँ पर RSI upper band को 40 कर देंगे और RSI lower band को 30 कर देंगे और ओके कर देंगे। इसके बाद वापस ऊपर इंडिकेटर में क्लिक करेंगे और मूविंग एवरेज सर्च करेंगे तो ये बिल्ट इन वाला आ जाएगा, उसे हम ऐड कर देंगे। अब सेटिंग्स में जाके लेंथ को 200 कर देंगे और स्टाइल में जाके मूविंग एवरेज के कलर को वाइट कर देंगे और थिकनेस बढ़ा देंगे। अब लास्ट वापस ऊपर इंडिकेटर में क्लिक करेंगे और ATR band search करेंगे। सो ये एक थर्ड फ्लोर वाला इंडिकेटर आएगा, इसे चार्ट में ऐड कर देंगे। अब इसके सेटिंग्स में भी जाएंगे और पीरियड को 14 कर देंगे और फैक्टर को 2 कर देंगे। अब वापस स्टाइल्स में जाके इसका अपर ATR band untick करेंगे और ओके कर देंगे। सो हो गया सेटअप रेडी। चलिए रूल्स फॉर बाय एंट्री देखते हैं। First rule, candle close should be about 200 moving average. फिर RSI 10 should go below 30। जब ये दो चीज़ होगा ना तो जहाँ पर भी ये होगा वो कैंडल हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। फिर entry open of the next candle, तो ट्रिगर कैंडल का जो नेक्स्ट कैंडल होगा ना हम उसके ओपन प्राइस में एंट्री कर लेंगे। Stop loss ATR band of the trigger candle. So यहाँ पर ये जो ट्रिगर कैंडल होगा ना उसका जो ATR band का वैल्यू है हम उसे एज अ स्टॉप लॉस मानेंगे।
फिर target open price of the next candle where RSI closes above 40। जैसे यहाँ देखो, इधर RSI 40 के ऊपर क्लोजिंग दिया है। ये आपको कब पता चलेगा? जब ये अपर कैंडल क्लोज हो जाएगा तभी। जब ऐसा हो जाएगा तो इसके नेक्स्ट डे का कैंडल पे जो ओपन प्राइस रहेगा ना, हम उस पर एग्जिट कर लेंगे और टारगेट बुक कर लेंगे, चाहे आपको प्रॉफिट हो या लॉस हो। I hope rules clear है। आगे बढ़ने से पहले I would like to give a shout out to Chart Prime, who are today's video sponsor. जिनको नहीं पता, Chart Prime is a custom indicator service. ये बाकी सब इंडिकेटर सर्विस जैसे आपको सिर्फ बाई या सेल के टिप्स देने वाले सर्विसेज नहीं है। इनका गोल उन ट्रेडर पे फोकस्ड है जो अपने ट्रेडिंग करियर के मामले में सीरियस है और इनके टूल को एडिशनल कंफर्मेशन की तरह यूज़ करते हैं अपने एनालिसिस में। ये आपको 5 इंडिकेटर प्रोवाइड करते हैं which has more than 20 different unique confluence point जो आप आपके एनालिसिस में यूज़ कर सकते हो। जैसे उनका एक इंडिकेटर है चार्ट प्राइम ऑसिलेटर करके। अगर आपने इनका सब्सक्रिप्शन लिया है सो I highly recommend कि आप इनका ये वाला इंडिकेटर ज़रूर एक्सप्लोर करना, क्योंकि I feel this is a powerful indicator. इस पे हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया भी है। इस ऑसिलेटर में उन्होंने बहुत सारे बेरिश या बुलिश सिग्नल को एक साथ क्लब कर दिया है, जैसे ये मैक्रो ओवरबॉट और ओवरसेल रीजन, ये ट्रेंड डॉट्स, ये रेगुलर या फिर हिडन डिवर्जन्स दिख जाता है आपको, या फिर ये रिवर्सल वार्निंग्स हुआ और ये माइक्रो बैंड्स हुआ एक्सेट्रा। और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें जिसको आप क्लब करके एक पावरफुल स्ट्रेटेजी भी बना सकते हो। अब सेटिंग्स में देखिए, यहाँ इतने सारे फीचर्स हैं। Obviously this is not for everyone और मैं आपको गारंटी भी नहीं दे सकता कि आपको हमेशा पैसा बना के देगा, बट इतना तो हम भी जानते हैं कि हम ट्रेडर्स हैं और हम प्रोबेबिलिटी पे विश्वास करते हैं। So I would advise to take their 1 month subscription and try out their product yourself. और जितना एक्सपेरिमेंटेशन या बैक टेस्टिंग करना है कर लो, सही लगा तो ही कंटिन्यू करो, वरना मत करो, कौन फोर्स करता है। और डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक तो रहेगा जिसे यूज़ करके आपको उनका प्रोडक्ट 30% तक भी ऑफ मिल सकता है ऑन their monthly और yearly plan. So if you find them interesting then make sure to check them out. चलिए एग्जाम्पल्स देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ हमें एक एंट्री मिली है जहाँ RSI 30 के नीचे गया है और प्राइस 200 moving average के ऊपर है। सो ये नेक्स्ट कैंडल के ओपन पे हम बाई करेंगे, स्टॉप लॉस ATR band में रखेंगे और वेट करेंगे RSI 40 के ऊपर जाने का। सो आप यहाँ देख सकते हो RSI 40 के ऊपर क्लोजिंग दिया है। सो इसके नेक्स्ट कैंडल के ओपन पे हम एग्जिट कर लेंगे और ये देखिए हमें यहाँ प्रॉफिट हुआ। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए RSI 30 के नीचे गया है और प्राइस 200 moving average के ऊपर है। सो ये नेक्स्ट कैंडल के ओपन पे बाई करेंगे, स्टॉप लॉस यहाँ ट्रिगर कैंडल के ATR band में रखेंगे और वेट करेंगे RSI 40 के लेवल के ऊपर जाने का। बट अनफॉर्चुनेटली यहाँ हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ, कोई बात नहीं, loss is a part of the game. चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पर वापस RSI 30 के नीचे गया और प्राइस 200 moving average के ऊपर है। सो ये नेक्स्ट कैंडल के ओपन पे हम बाई करेंगे, और स्टॉप लॉस ये ट्रिगर कैंडल है उसके ATR band के उधर स्टॉप लॉस कर देंगे और वेट करेंगे RSI का 40 लेवल के ऊपर जाने का। सो ये देखिए यहाँ RSI 40 के ऊपर क्लोजिंग दिया है। सो हम इसके नेक्स्ट कैंडल के ओपन पे एग्जिट कर लेंगे और यहाँ भी हमें विन हुआ। चलिए एक लास्ट एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ वापस RSI 30 के नीचे गया है और हमारा प्राइस 200 moving average के ऊपर है। सो नेक्स्ट कैंडल के ओपन पे हम बाय करेंगे, स्टॉप लॉस यहाँ ट्रिगर कैंडल के ATR band के नीचे रखेंगे और वेट करेंगे RSI का 40 लेवल वापस ऊपर जाने का। और यहाँ देखिए, यहाँ पर वापस RSI 40 के ऊपर क्लोजिंग दिया है। सो इसके नेक्स्ट कैंडल के ओपन में हम एग्जिट कर लेंगे and this resulted in a partial loss. ऐसे भी एग्जाम्पल हो सकते हैं जहाँ पर आपका पार्शियल लॉस हो, कंप्लीट लॉस नहीं। चलिए, I hope strategy clear है। मैं जानबूझ के इतने सारे एग्जाम्पल्स कवर करता हूँ ताकि आपको सब क्लियर हो। आप उनका वीडियो ज़रूर देखिए अगर आपको स्ट्रैटेजी के बारे में और जानना है तो। इस स्ट्रैटेजी को हम टोटल 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे और इसका असली विन रेट चेक करेंगे। I let you know the full result after the test. चलिए रिजल्ट्स देखते हैं। सो test are over. जैसे आप देख सकते हो total number of trade was 100, उसमें से 70 are win and 30 was loss. So win rate हुआ 70%। Total gain in an account was 9.88% and max drawdown is minus 6.08%. Continuous win in a row is 9 and continuous lose in a row is 3. Total duration of the test was 276.068 months. तो जैसे आप देख सकते हो विन रेट तो बहुत अच्छा है which is 70%, but gain कम है। No doubt this is because of ATR band. आप देख सकते हो कि हमारा एवरेज रिस्क रिवॉर्ड रेशियो ही 0.69 का था। That is one of the reason कि हमारा विन रेट इतना अच्छा गया है। I think अगर stop loss previous swing low रहा तो रिजल्ट इंप्रूव हो सकता है, वो टेस्ट करने के बाद ही पता चलेगा। Anyways, kudos to Rayner Teo for sharing such an amazing strategy. As always, जैसे मैं बोलता हूँ, आपको सीधा मेरी बात या किसी की बात को ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना है। हर स्ट्रैटेजी को आपको पहले खुद टेस्ट करना है और फिर डिसाइड करना है कि स्ट्रैटेजी कैसे काम करता है। So I add the strategy in the Google sheet, link in the description, and this takes the 25th position in the list. You can check the list and review or rewatch any specific strategy you like. So guys, if you like the video, please support us by subscribing to the channel and hitting the bell notification, and do like the video and share the video. अगर आप हमको सपोर्ट करना चाहते हो तो UPI ID आपके स्क्रीन पे होगा, और अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो मैं ज़ीरोधा का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। हमसे अकाउंट ओपन करके आप चैनल की थोड़ी हेल्प कर सकते हो। And make sure to check out Chart Prime from below description. मेरा कोड यूज़ करके आपको उनका प्रोडक्ट 30% तक ऑफ भी मिल जाएगा। और अगर आपको ये वाली बैकटेस्टिंग शीट चाहिए तो मैंने इसे ऑलरेडी शेयर किया है, आपको एक वीडियो सजेस्ट हो रहा रहेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप वहाँ से ज़रूर चेकआउट कर सकते हो।
Please comment में आपके फीडबैक दीजिए और कौन सी स्ट्रेटेजी आप चाहते हैं कि हम बैक टेस्ट करें अपने फ्यूचर वीडियोज़ में, ये भी ज़रूर बताना। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट देख सकते हो और दूसरी स्ट्रेटेजीज के वीडियोज़ भी देख सकते हो। All the social media links will be in the description. Please follow us and show your support. More awesome contents are on the way. So see you next time.